जय हिंद दोस्तों, मैं मिथिलेश साहू स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube चैनल ncc way पर। दोस्तों, आपको ncc way चैनल पे NCC A B C certificate exam की तैयारी कराया जाता है और अगर आप लोग ncc एक्स कैडेट हैं तो एक्स कैडेट्स के लिए स्पेशल एंट्री जो निकाला जाता है उसका सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको इस चैनल में देखने को मिल जाता है। और फ्रेंड्स, क्योंकि आप लोगों का ncc एग्ज़ाम नज़दीक आ चुका है तो मैंने आप लोगों के लिए एक क्लास डाला था जिसमें बताया था प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन आंसर्स लाइव डिस्कशन कराया था। तो वो क्लास वन था। अगर आप लोगों ने वो क्लास नहीं देखे हैं तो प्लीज़ एक बार जाके उस क्लास को ज़रूर देखिएगा। वो क्लास इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको देखने को मिल जाएगा। और आज के क्लास में जो बाकी के क्वेश्चंस थे उसको हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो चलिए देखते हैं आज का प्रश्न जो बचा था। फ्रेंड्स, क्लास में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करेंगे। तो हम लोगों ने देख लिए थे पर्सनालिटी डेवलपमेंट एंड लीडरशिप, ये टॉपिक भी देख लिए थे। हम लोग आए थे डिजास्टर मैनेजमेंट टॉपिक में। कौन सा टॉपिक? तो यहाँ से पढ़ना चालू करेंगे डिजास्टर मैनेजमेंट, जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं आपदा प्रबंधन। तो डिजास्टर मैनेजमेंट मतलब आपदा प्रबंधन से सबसे पहला प्रश्न यहाँ पे बना है, जैसे कि what do you mean by disaster, मतलब आप लोग आपदा से क्या समझते हो या फिर आपदा से आप क्या समझते हो, इस प्रकार से प्रश्न पूछेंगे। अगर आप लोग इंग्लिश मीडियम से बिलोंग करते हो तो what do you mean by disaster ये प्रश्न आपसे पूछा जाएगा। अगर आप लोग हिंदी मीडियम से बिलोंग करते हो तो डिजास्टर अर्थात आपदा से आप क्या समझते हो, इस प्रकार का प्रश्न पूछा जाएगा। तो आप लोगों को आंसर में लिखना होगा कि प्राकृतिक या मानवकृत घटनाएं जिनके परिणाम स्वरूप भारी जान भारी जान माल की क्षति होती है, आपदाएं कहलाती हैं। सिर्फ आप लोगों को एक लाइन में आंसर लिखना रहेगा, प्राकृतिक या मानवकृत घटनाएं जिनके परिणाम स्वरूप भारी जान माल की क्षति होती है, आपदाएं कहलाती हैं। तो डिजास्टर या आपदा से आप क्या समझते हैं पूछेंगे आप लोगों से, तो आप लोगों को लिखना है प्राकृतिक या मानवकृत घटनाएं जिनके परिणाम स्वरूप भारी जान माल की क्षति होती है, आपदाएं कहलाती हैं। उसके बाद दूसरा प्रश्न बनता है, write down the names of disaster, explain any one, मतलब कितने प्रकार के आपदाएं हैं ये समझाना है, आपदाएं होते हैं ये आप लोगों को बताना है और किसी एक को आप लोगों को एक्सप्लेन करना है। तो मुख्य रूप से आपदाएं दो प्रकार की होती हैं। आपदाएं खाली स्थान प्रकार की होती हैं, या फिल इन द ब्लैंक्स में भी पूछा गया है, तो आप लोगों को बताना है आपदाएं दो प्रकार की होती हैं, कौन कौन सा। तो एक होता है प्राकृतिक आपदाएँ और दूसरा होता है मानवकृत आपदाएँ। तो जो डिजास्टर मैनेजमेंट है इस पे मैंने स्पेशल क्लास चलाया था इस टॉपिक पे, डिजास्टर मैनेजमेंट मतलब आपदा प्रबंधन, इस टॉपिक पे स्पेशल क्लास चलाया था। अगर आप लोगों ने NCC handbook topic wise classes का प्लेलिस्ट नहीं देखे हैं तो प्लीज़ आप लोगों को एग्ज़ाम से पहले एक बार कंप्लीट उसको देख लेना है। तो प्राकृतिक आपदाएं के अंतर्गत कौन कौन सा आता है ये समझना रहेगा आप लोगों को। तो सबसे पहला आ जाता है भूकंप, क्या लिखोगे? भूकंप। उसके बाद आता है चक्रवात, ये कौन से आपदाएं हैं? तो ये सभी प्राकृतिक आपदाएं हैं। उसके बाद सुनामी, फिर ज्वालामुखी, उसके बाद हो जाता है, उसके बाद मानवकृत आपदाएं कौन कौन से हो जाते हैं? तो अग्निकांड, उसके बाद बम विस्फोट, उसके बाद आतंकवादी हमले, उसके बाद युद्ध। तो युद्ध मानवकृत आपदाएं कौन कौन से होते हैं तो आप लोगों को बताना है। अग्निकांड, बम विस्फोट, आतंकवादी हमले और युद्ध, और ट्रैफिक भी बोल सकते हो। तो प्राकृतिक आपदाएं कौन कौन से होते हैं, मानवकृत आपदाएं कौन कौन से होते हैं, आपदाएं कितने प्रकार के होते हैं, इस प्रकार से आप लोगों से प्रश्न पूछा जाता है आपके ncc एग्जाम में। फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, बनता है what are the elements for spread of fire. यहाँ पे पूछा गया है आग फैलाने वाले मुख्य तत्व कौन कौन से हैं, मतलब आग को फैलाने वाले तत्वों के नाम लिखना है आप लोगों को। What are the elements for spread of fire, आग फैलाने वाले प्रमुख तत्व कौन कौन से हैं? तो हवा से आग फैलती है, आप लोगों ने पढ़े होंगे कहीं पे, तो आप लोगों को पता होगा हवा से आग तेज़ी से फैलता है। उसके बाद किससे फैलता है? तो ऑक्सीजन की मात्रा से भी जो आपका आग है वो तेज़ी से फैलता है। उसके बाद ज्वलनशील वस्तुएं हैं तो आग तो फैलेगी ही, हवा से फैलेगा, ऑक्सीजन से फैलेगा, ज्वलनशील वस्तुओं से फैलेगा, ठीक है। फिर देखते हैं next question, question number four, what are the role of NCC in disaster management. प्रश्न बना है डिजास्टर मैनेजमेंट में ncc का योगदान लिखो। अब यहाँ से समझना ये प्रश्न आपके लिए कितना इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो ये प्रश्न आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। क्यों होता है इसको समझना, क्योंकि यहाँ पे ncc कैडेट्स को सीधा रिलेट करते हुए प्रश्न पूछा गया है। तो आप लोग कभी भी हैंडबुक पढ़ते हो या फिर कैंप के दौरान जो पीआई स्टाफ एएनओ क्लास चलाते हैं उसमें अगर ncc कैडेट्स को रिलेट करते हुए कोई प्रश्न बताया जाता है तो उसको ध्यान से पढ़ना है, अपने नोट्स बुक में नोट करना है, क्योंकि जो आपका एग्ज़ाम होता है उसमें यही सब चीज़, इसी से रिलेटेड क्वेश्चन ncc कैडेट्स को की क्या योगदान है, ncc कैडेट्स की क्या भूमिका है, ncc कैडेट्स को रिलेट करते हुए ही ज़्यादातर प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इसका आंसर आपको एग्जैक्ट लिखने भी आना चाहिए। तो यहाँ पे पूछा गया है what are the role of NCC in disaster management. Disaster management मतलब आपदा प्रबंधन में ncc का योगदान क्या है या फिर ncc का योगदान लिखो, प्रश्न पूछेगा आपसे, तो आप लोगों को बताना है कौन कौन सा। सबसे पहला लिखोगे तो ट्रैफिक कंट्रोल, ये लिख सकते हो आपदा प्रबंधन में ncc का योगदान, ट्रैफिक कंट्रोल। फिर लिख सकते हो प्राथमिक उपचार, उसके बाद अफवाहें न फैलने देना, ये लिखोगे। उसके बाद सरकार द्वारा प्राप्त राहत सामग्री को पीड़ितों तक पहुंचाना, ये नेक्स्ट काम लिख सकते हो। उसके बाद लिखोगे आपदा में फंसे लोगों को सुरक्षित जगह पहुंचाना। तो ये कुछ योगदान हैं जो ncc कैडेट्स कर सकते हैं, करते हैं। डिजास्टर मैनेजमेंट में ncc का क्या योगदान है पूछेंगे तो आप लोगों को बताना रहेगा। ट्रैफिक कंट्रोल, प्राथमिक उपचार, अफवाहें न फैलने देना, लोगों को जागरूक करना, ये पॉइंट्स भी लिख सकते हो। उसके बाद सरकार द्वारा राहत सामग्री को पीड़ितों तक पहुंचाना, ये पॉइंट लिखोगे। उसके बाद लिखोगे आप लोग आपदा में फंसे लोगों को सुरक्षित जगह पहुंचाना। उसके बाद प्रश्न पूछा गया है यहाँ पे, what are the major disaster management levels in our country. प्रश्न पूछा गया है what are the major disaster management levels in our country, मतलब प्राकृतिक आपदाएँ निवारण करने के कितने प्रकार होते हैं, प्राकृतिक आपदाएँ निवारण करने के प्रकार बताना है, उसको कितने तरीके से हम लोग उसका निवारण कर सकते हैं, ये पॉइंट्स आप लोगों को लिखना रहेगा। तो सबसे पहला पॉइंट लिखोगे आप लोग, प्राकृतिक आपदाएँ आने के पूर्व की जानकारी हेतु नवीन तकनीकों की जानकारी एवं प्रयोग करना चाहिए, ये लिख सकते हो। ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ों को काटने से बचना, बचाना चाहिए, कटने से बचाना चाहिए, ये लिख सकते हो। भूमि को अन्यथा कारणों से खुदाई करने से बचना चाहिए, ये भी लिखोगे आप लोग। उसके बाद युद्ध में विराग लगाते हुए शांति की पहल करना, ये लिखोगे। उसके बाद आतंकवाद एवं बम विस्फोट के रोक या पूरी तरह खत्म कर मानवकृत आपदाएं को रोका जा सकता है। तो ये कुछ पॉइंट्स है जो आप लोग लिखोगे। प्रश्न पूछा गया था प्राकृतिक आपदाएं निवारण करने के लिए कितने प्रकार होते हैं या फिर निवारण करने के कितने प्रकार हैं, ये प्रश्न पूछा गया था। तो आप लोगों को ये पॉइंट्स लिखना रहेगा। फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है सोशल सर्विस, अर्थात जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं सामाजिक कार्य। तो ये भी टॉपिक आपके ncc एग्ज़ाम में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, सोशल सर्विस जिसको हम लोग सामाजिक कार्य बोलते हैं। इस टॉपिक से प्रश्न आपके ncc एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, तो आप लोगों को इसको अच्छे से पढ़ लेना है। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन पेपर सेट में इस टॉपिक से किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे गए हैं, उसका आंसर क्या लिखा हुआ है, और आपको समझना है कि इस टॉपिक से किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं और उसका आंसर कैसे लिखना रहता है। तो सबसे पहला प्रश्न पूछा गया है what is social service, name any five social service. सामाजिक सेवा का क्या अर्थ है। प्रश्न पूछा गया है what is social service, सामाजिक सेवा का क्या अर्थ है एवं किन्हीं पांच सामाजिक कार्य बतलाइए। पूछा गया है सामाजिक सेवा का क्या अर्थ है, तो आप लोगों को सबसे पहले बताना है कि सामाजिक सेवा है क्या, उसके बाद किसी पांच सामाजिक कार्य को लिखना रहेगा। ठीक है, तो सामाजिक सेवा का अर्थ है स्वार्थ रहित होकर जन कल्याण के कार्यों में अपनी अर्जित शक्तियों द्वारा पूर्ण रूप से सहयोग देना। प्रश्न पूछा गया था सामाजिक सेवा का क्या अर्थ है, तो आप लोगों को उत्तर लिखना रहेगा सामाजिक सेवा का अर्थ है स्वार्थ रहित होकर जन कल्याण के कार्यों में अपनी अर्जित शक्तियों द्वारा पूर्ण रूप से सहयोग देना। अब यहाँ पे एक वर्ड देखने को मिलेगा आप लोगों को, स्वार्थ रहित।
ये। और मैंने जब एक पिछला क्लास पढ़ाया था तो उसमें स्वस्थ रहित ऐसा पढ़ ऐसा लिखा था वहाँ पे, ठीक है, क्योंकि उसको टाइपिंग करके मैंने बता बनाया था आंसर। तो उसको एक हमारे पीआई स्टाफ देखे थे सर, बहुत अच्छे हैं, एक हमारे बहुत अच्छे पीआई स्टाफ सर हैं, उन्होंने अच्छे से बताया कि बेटा ये स्वार्थ रहित होता है करके। और उसी के बदले अगर कोई ऐसा कैडेट होता जिन तक वो वीडियो पहुंचता जो इनडिसिप्लिन रहते हैं, तो वो मेरे को समझाने के बजाय क्या बोलता सीधा कि सर आप गलत पढ़ाते। तो अच्छे लोगों का नेचर अच्छा ही होता है, ये चीज़ सीखते हैं हम लोग, बहुत कुछ सीखते हैं। और वो जो सर है वो तो मोटिवेशन की भंडार है, बहुत अच्छे सर हैं, तो बहुत अच्छे से चीज़ों को समझाते हैं। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं, सामाजिक सेवा का अर्थ है स्वार्थ रहित होकर जन कल जन कल्याण के कार्यों में अपनी अर्जित शक्तियों द्वारा पूर्ण रूप से सहयोग देना। उसके बाद लिखोगे किन्हीं पांच सामाजिक कार्य, तो कौन कौन से लिख दोगे आप लोग? आप लोग लिखोगे रक्तदान, साक्षरता अभियान, दहेज निवारण अभियान, उसके बाद श्रमदान, ट्रैफिक कंट्रोल एवं वृक्षारोपण। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आप लोग सामाजिक कार्य के लिख सकते हो, सामाजिक कार्य के लिए लिख सकते हो। कौन कौन सा? तो रक्तदान लिखोगे, उसके बाद लिखोगे साक्षरता अभियान, दहेज निवारण अभियान, श्रमदान, ट्रैफिक कंट्रोल, वृक्षारोपण। फिर देखते हैं सोशल सर्विस टॉपिक से next question, question number two, what are the various weaker section of Indian society. यहाँ पे पूछा गया है भारतीय समाज में कौन कौन से कमज़ोर वर्ग हैं। प्रश्न पूछा गया है what are the various weaker sections of Indian society. तो भारत भारतीय समाज में कौन कौन से कमज़ोर वर्ग हैं, तो आप लोगों को बताना है दलित वर्ग, अनुसूचित जनजाति, बंधुआ मजदूर, श्रमिक तथा निम्न कोटि के कर्मचारी, पराश्रित महिला वर्ग। तो ये कुछ पॉइंट्स लिखना है आप लोगों को, ये चीज़ें आप लोगों को याद रखना है, आपको याद करना ही है, क्योंकि ये प्रश्न कभी भी पूछा जा सकता है आपसे कि भारतीय समाज में कौन-कौन से कमज़ोर वर्ग हैं। तो आप लोगों को बताना है दलित वर्ग, अनुसूचित जनजाति, बंधुआ मजदूर, श्रमिक तथा निम्न कोटि के कर्मचारी, पराश्रित महिला वर्ग। तो ये हो जाते हैं various weaker section of Indian society, ठीक है, भारतीय समाज में कमज़ोर वर्ग। तो पांच लिखना है आप लोगों को, दलित वर्ग, अनुसूचित जनजाति, बंधुआ मजदूर, श्रमिक तथा निम्न कोटि के कर्मचारी, पराश्रित महिला वर्ग। उसके बाद देखते हैं next question, define family planning, परिवार नियोजन को समझाएं। प्रश्न पूछा गया है आप लोगों से परिवार नियोजन को समझाएं। तो आप लोगों को दो लाइन में लिखना रहेगा, जिस गति से भारत में जनसंख्या की वृद्धि हो रही है वह अत्यधिक दुखदाई है। इसके कारण आज भारत में अशिक्षा, गरीबी, बेरोजगारी, भूखमरी, सामाजिक अस्वस्थता, कुपोषण, बीमारियों दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। यह भारत के लिए अभिशाप है। तो परिवार नियोजन को समझाएं पूछेंगे तो आप लोग ये पॉइंट्स लिख सकते हो, चाहो तो अपने से भी इसका आंसर लिख सकते हो। तो जिस गति से भारत में जनसंख्या की वृद्धि हो रही है वह अत्यधिक दुखदाई है। इसके कारण आज भारत में अशिक्षा, गरीबी, बेरोजगारी, भूखमरी, सामाजिक अस्वस्थता, कुपोषण, बीमारियों दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। ये लिखोगे, यह भारत के लिए अभिशाप है। तो इस प्रकार का कुछ आंसर आपको लिख देना है। फिर देखते हैं next question, what do you mean by reservation. आरक्षण से आप क्या समझते हो? पिछले ही कुछ दिनों में एक क्लास चलाया था जिसमें आरक्षण पे आपका क्या विचार है ऐसा प्रश्न पूछा गया था। तो उसमें वाद विवाद प्रतियोगिता ऐसा कुछ बनता है ना, उसी तरीके से रिलेट करते हुए हम लोग आंसर लिखते हैं, उसके पक्ष में भी लिखते हैं, उसके विपक्ष में भी लिखते हैं। तो यहाँ पे प्रश्न पूछा गया है उसी से रिलेटेड टाइप का, जैसे कि what do you mean by reservation, आरक्षण से आप क्या समझते हो। तो इसका आंसर आपको लिखना रहेगा। हमारे संविधान में विभिन्न जातियों जैसे अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ी जाति के लिए सरकारी नौकरियों, उच्च शिक्षण संस्थानों में राज्यों एवं केंद्रों सरकारों द्वारा जगह निर्धारित है, जिससे अन्य वर्ग के लिए बहुत बड़ी समस्या बनती जा रही है। संविधान की धारा सत्रह के अंतर्गत राज्यों को विशेष व्यवस्था दी जाती है। आरक्षण संविधान का नियम बन चुकी है, जो एक अच्छे समाज के लिए और शिक्षित वर्ग के लिए अभिशाप है। तो ये कुछ पॉइंट्स, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, ये पॉइंट्स आप लोगों को अपने एग्जाम में लिखना रहेगा। आरक्षण से आप क्या समझते हो पूछेंगे तो ये पॉइंट्स आप लोगों को अच्छे से लिख देना होगा। क्या लिखोगे एक बार और ध्यान से सुनो। हमारे संविधान में विभिन्न जातियों जैसे अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ी जाति के लिए सरकारी नौकरियों, उच्च शिक्षण संस्थानों में राज्यों एवं केंद्रों सरकारों द्वारा जगह निर्धारित है, जिससे अन्य वर्ग के लिए बहुत बड़ी समस्या बनती जा रही है। संविधान की धारा सत्रह के अंतर्गत राज्यों को विशेष व्यवस्था दी जाती है। आरक्षण संविधान का नियम बन चुका है, जो एक अच्छे समाज के लिए और शिक्षित वर्ग के लिए अभिशाप है। तो ये आंसर्स लिखोगे। उसके बाद what is H I V, तो एच I V क्या है पूछेंगे तो आप लोगों को बताना है। यह कीटाणु हमारे शरीर के अंदर, हमारे शरीर के अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता को धीरे धीरे समाप्त कर देता है। एच I V क्या है पूछेंगे तो यह कीटाणु हमारे शरीर के अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता को धीरे धीरे समाप्त कर देता है। उसके बाद आप लोगों को एच I V का पूरा नाम लिख देना है, ह्यूमन इम्यूनोडिफिशिएंसी वायरस। एच से क्या लिखोगे, ह्यूमन, उसके बाद आई से क्या लिखोगे तो इम्यूनोडिफिशिएंसी, उसके बाद वी से लिख दोगे वायरस। इसके साथ ही साथ आप लोगों से एड्स का पूरा नाम भी पूछा जाता है, तो एड्स का पूरा नाम आप लोगों को लिखना होगा।
एड्स का एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, ठीक है। एड्स का पूछेंगे तो एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम लिखोगे। एचआईवी का पूछेंगे तो आप लोगों को लिखना है ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस। फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है बीसीजी का भी पूछा जाता है, बेसिल्स कॉलमेट ग्यूरिन करके होता है, तो एक बार अच्छे से देख लेना आप लोग। What are the social service activities done by NCC cadets? Write down the benefits of these activities for the NCC cadets. प्रश्न पूछा गया है ncc कैडेट्स द्वारा कौन-कौन से सामाजिक कार्य कराए जाते हैं एवं इन इनसे कैडेट्स को क्या लाभ होता है। प्रश्न पूछा गया है what are the social service activities done by NCC cadets, write down the benefits of these activities for NCC cadets. NCC cadets द्वारा कौन-कौन से सामाजिक कार्य कराए जाते हैं पूछा गया है। सोशल सर्विस मतलब सब टॉपिक ही पढ़ रहे हैं अभी, तो कौन-कौन से सामाजिक कार्य कराए जाते हैं और उनसे क्या-क्या लाभ होता है ये आप लोगों को लिखना रहेगा। तो सामाजिक सेवा में कौन-कौन सा करते हैं, तो रक्तदान पढ़े हैं अभी, साक्षरता अभियान पढ़े हैं, दहेज निवारण अभियान पढ़े हैं, श्रमदान और वृक्षारोपण। अब इससे लाभ क्या होता है, तो कैडेट्स का नैतिक स्तर ऊंचा होता है, ये लिखोगे। कैडेट्स को नेतृत्व गुण में विकसित करना होता है, ये लिखोगे। कैडेट्स में मातृत्व की भावना जागृत होती है। तो इस प्रकार के आप लोगों को आंसर लिखने भी आना चाहिए, ठीक है, कि इस ये प्रश्न पूछा गया है तो इसका आंसर हम लोग नहीं पढ़े हैं तो किस प्रकार से इसका आंसर अपने से लिख सकते हैं जो हंड्रेड परसेंट सही रहेगा, ठीक है। तो क्वेश्चन और आंसर यहाँ से देखने के साथ साथ अपने माइंड को थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग करते जाना है कि यही प्रश्न आएगा या इसी से रिलेटेड किस प्रकार का प्रश्न आएगा तो उसका आंसर हम लोग क्या लिख सकते हैं, ठीक है, ये आपके माइंड में चलना चाहिए। फिर देखते हैं write down the meaning of women's empowerment, how can NCC cadets contribute to this activity. प्रश्न पूछा गया है महिला सशक्तिकरण से आप क्या समझते हैं, ncc कैडेट्स इनमें कैसे भाग ले सकते हैं। प्रश्न पूछा गया है आप लोगों से कि महिला सशक्तिकरण से आप क्या समझते हैं, ncc कैडेट्स इनमें कैसे भाग ले सकते हैं, तो आप लोगों को आंसर लिखना रहेगा। उत्तर लिखोगे आप लोग, महिला सशक्तिकरण के अंतर्गत महिलाओं से जुड़े सामाजिक, आर्थिक व राजनैतिक और कानूनी मुद्दों पर संवेदनशीलता और सरोकार व्यक्त किया जाता है। सशक्तिकरण की प्रक्रिया में समाज को पारंपरिक दृष्टिकोण के प्रति जागरूक किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों में सामाजिक सामाजिक समता और राजनीतिक अधिकारों को प्राप्त करने की भूमिका निभाई जाती है। इससे महिलाओं में आत्मविश्वास और सशक्त बनाने की प्रक्रिया है।
तो ये पॉइंट्स लिखोगे आप लोग इसके आंसर में कौन कौन सा। तो महिला सशक्तिकरण से आप क्या समझते हैं पूछेंगे, और ncc कैडेट्स को इनमें कैसे भाग ले सकते हैं पूछेंगे आप लोगों से। तो आप लोगों को आंसर लिखना होगा, महिला सशक्तिकरण के अंतर्गत महिलाओं से जुड़े सामाजिक, आर्थिक व राजनैतिक और कानूनी मुद्दों पर संवेदनशीलता और सरोकार व्यक्त किया जाता है। सशक्तिकरण की प्रक्रिया में समाज को पारिवारिक दृष्टिकोण के प्रति जागरूक किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों में सामाजिक समता और राजनीतिक अधिकारों को प्राप्त करने की भूमिका निभाई जाती है। इससे महिलाओं में आत्मविश्वास और सशक्त बनाने की प्रक्रिया है। ठीक है, फिर ncc कैडेट्स इनमें किस प्रकार के भाग ले सकते हैं? तो ncc कैडेट्स इनमें निम्न प्रकार से भाग ले सकते हैं। कौन कौन सा पॉइंट्स लिखोगे आप लोग? तो आप लोग लिखोगे महिलाओं को उनके नैतिक व मूल अधिकार के बारे में जानकारी देकर, ये पॉइंट्स लिखोगे। महिलाओं को ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षा के लिए और नौकरी के नौकरी के लिए प्रोत्साहित करके, ये लिखोगे। उसके बाद महिलाओं को बाहरी राज्यों में नौकरी व शिक्षा के लिए जाने की सलाह देकर, ये तीसरा पॉइंट लिख दोगे। उनके अंदर से डर की भावना को समाप्त करके, तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आप लोग लिखोगे। ncc कैडेट्स कैसे भाग लेंगे, किसमें, महिला सशक्तिकरण में, तो ये पॉइंट्स आप लोगों को लिखना होगा। फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हेल्थ एंड हाइजीन से प्रश्न पूछेंगे आप लोगों से। तो यहाँ पे सबसे पहला प्रश्न पूछा गया है, what do you mean by hygiene and sanitation, explain personal hygiene, how do you maintain it. ये प्रश्न पूछा गया है तीन प्रश्न एक में। कौन कौन सा पूछा है? सबसे पहले what do you mean by hygiene and sanitation, ये प्रश्न हो गया। एक्सप्लेन पर्सनल हाइजीन, ये दूसरा प्रश्न पूछा गया है। How do you maintain it, आप इसको किस प्रकार से मेंटेन करेंगे, ये प्रश्न पूछा गया है। यहाँ पे प्रश्न पूछा गया है साफ सफाई से आप क्या समझते हैं, व्यक्तिगत स्वच्छता को समझाइए कि आप इसे कैसे करेंगे। तो आप लोगों को आंसर लिखना होगा, अपने परिवार, समाज और देश की सेवा वही व्यक्ति कर सकता है जो मानसिक व शारीरिक रूप से स्वस्थ हो। सफाई का मतलब है कि हम भोज्य पदार्थों, वातावरण, वस्त्रों और पेयजल की सफाई का ध्यान रखें। व्यक्तिगत स्वच्छता में क्या-क्या लिखोगे? तो शारीरिक स्वच्छता, संतुलित व पौष्टिक आहार, नियमित व्यायाम, गहरी निद्रा, मादक पदार्थों से परहेज, चिंता रहित प्रसन्न प्रसन्नचित्त वातावरण। तो ये क्या है, व्यक्तिगत स्वच्छता, ये में ये सब चीज़ लिखोगे। कौन कौन सा? शारीरिक स्वच्छता, संतुलित व पौष्टिक आहार, नियमित व्यायाम, गहरी निद्रा, उसके बाद मादक पदार्थों से परहेज करना है आप लोग को, फिर चिंता रहित प्रसन्नचित्त वातावरण में रहना है। तो ये हो जाता है आप लोगों का व्यक्तिगत स्वच्छता। और साफ सफाई से आप क्या समझते हो पूछेंगे तो आप लोगों को क्या लिखना रहेगा आंसर, अपने परिवार, समाज और देश की सेवा वही व्यक्ति कर सकता है जो मानसिक व शारीरिक रूप से स्वस्थ हो।
सफाई का मतलब है कि हम भोज्य पदार्थ, वातावरण, वस्त्रों तथा पेयजल की सफाई का ध्यान रखें, तो ये आप लोगों को लिखना होगा। फिर व्यक्तिगत स्वच्छता में ये छः पॉइंट्स लिख देना होगा। फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है what do you mean by contact disease, write any two. मतलब जो संपर्क रोग होता है उससे आप क्या समझते हो ये बताना है, और कोई दो संपर्क रोगों का नाम बताना है। तो जो रोग स्पर्श करने और संपर्क के द्वारा फैलता है उसे संपर्क रोग कहते हैं। स्पष्ट है, इंग्लिश नाम से भी समझ आ रहा है आप लोगों को और हिंदी नाम से भी। संपर्क रोग से आप क्या समझते हो, तो संपर्क में आएंगे तभी वो रोग फैलेगा, ये समझते होगे आप लोग। इंग्लिश में कैसे समझोगे, what do you mean by contact disease, contact में आएंगे तो डिसीज़ फैलेगा। उसके बाद दो कोई ऐसा डिसीज़ का नाम लिख देना है। तो जो रोग स्पर्श करने और संपर्क द्वारा फैलते हैं उसे संपर्क रोग कहते हैं। कौन कौन सा, तो दाद हो गया, खाज और लिखोगे फिसलिस और एड्स। तो ये कुछ डिसीज़ हैं जो संपर्क मतलब कॉन्टेक्ट डिसीज़ हैं। फिर देखते हैं next question, question number three, write down the sources of water and write the methods of purifying water. मतलब जल स्रोतों के नाम लिखिए, ये पूछा गया, बोला गया है, एवं जल शुद्धिकरण की प्रमुख विधियां लिखिए। तो जल स्रोत के नाम कौन-कौन से हो जाते हैं, तो आपका सबसे पहले सरफेस वाटर, नदी तालाब झील से जिसको कलेक्ट करेंगे, फिर ग्राउंड वाटर जो कुआं या हैंडपम्प से मिलेगा, उसके बाद रेनी वाटर जो वर्षा की जल से मिलेगा। उसके बाद इसको शुद्ध कैसे कर सकते हैं, तो बॉईल करके हम लोग शुद्ध कर सकते हैं, पिंकिंग होता है एक मेथड, उसके बाद होता है स्टेरिलाइजेशन, उसके बाद फिल्टरेशन, फिल्टर कर सकते हैं उसके उसको, उसके बाद उसको स्टेरिलाइजेशन कर सकते हैं, उसको फिल्टरेशन कर सकते हैं, फिल्टर कर सकते हैं, उसके बाद उसको हम लोग कर सकते हैं प्रिस्क्रिप्शंस। फिर देखते हैं शुद्धिकरण के ये हो गया, किस प्रकार से उसको शुद्ध कर सकते हैं उसका आंसर। फिर है what are the types of fracture, तो यहाँ पे पूछा गया है what are the types of fracture, fracture कितने प्रकार के होते हैं। लास्ट टाइम यही पढ़ाया था, फ्रैक्चर कितने प्रकार के होते हैं, कौन-कौन से होते हैं। और देखो यहाँ पे प्रश्न आप लोगों को देखने को मिल गया है कि what are the types of fracture, fracture कितने प्रकार के होते हैं, तो साधारण टूट, संयुक्त टूट, जटिल टूट, बहुखंड टूट, चक्की टूट। जब मैंने पढ़ाया था तब भी आप लोगों को बोल बताया था कि सिर्फ यही लिखना रहता है, साधारण टूट क्या क्या होता है ये नहीं लिखना रहता है डिटेल, संयुक्त टूट बस लिखना है, इसका डिटेल नहीं लिखना रहता है, बताया था। क्योंकि ncc का एग्ज़ाम कैसे होता है, यहाँ क्वेश्चन देखने को मिलेगा, एक दो लाइन छूटा रहेगा, इसी में इसका सटीक आंसर लिखना रहता है एक से दो लाइन में। तो सिर्फ पॉइंट्स पॉइंट्स को बस ज़्यादा लिखने को मिलेगा आप लोगों को ncc एग्ज़ाम में। तो ठीक है फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन आंसर भी कंप्लीट हो गया। आप लोगों को अच्छे तैयारी, ए ग्रेड की तैयारी करना है तो क्या-क्या पढ़ना है मैं वीडियो की स्टार्टिंग में और क्लास के बीच-बीच में बताते रहता हूँ। आपको ए ग्रेड लाना है तो आपको कौ-, किस प्रकार से तैयारी करना पड़ेगा, तो ncc का जो हैंडबुक है, ncc ncc handbook, handbook topic wise classes, topic wise classes, ये पहला प्लेलिस्ट हो जाता है। उसके बाद दूसरा प्लेलिस्ट आपको ख़त्म करना है टारगेट अल्फ़ा ग्रेड, उसका पूरा नाम ऐसा है ncc exam target alpha grade, alpha grade, इसको ख़त्म करना है। इसके अलावा आप लोगों को देखने को मिलेगा ncc marathon class, marathon class का प्लेलिस्ट है। तो ये तीनों प्लेलिस्ट आपको ख़त्म करना है। इसके अलावा आप लोगों को अपना जो ncc हैंडबुक है, ncc का हैंडबुक, उसको भी पढ़ना है। उसके अलावा आप लोगों ने जब कैंप्स के दौरान नोट्स बनाए थे उसको भी आपको कंप्लीट कर लेना है। ठीक है फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।